Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे आप सबको प्रैक्टिस करा रही हूँ, यानी प्रैक्टिस सेट का चालीसवां वीडियो है। जैसा कि M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and सभी Physical Education competition exam के लिए डेली बेसिस पे फ्री में आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। मेरे साथ बने रहिए डेली बेसिस पे, जरूर आप सफलता प्राप्त करेंगे दोस्तों, क्योंकि लगातार प्रैक्टिस करने में बहुत शक्ति होती है। जैसा कि BPSC T R E four hundred percent होगा, इसमें कोई भी संशय नहीं है। और जैसे कि सुनने में आ रहा है कि ज़्यादा सीट रहेगा दोस्तों, लेकिन देखिए नोटिफिकेशन आने के बाद ही एग्जैक्ट पता चल पाएगा। तो दोस्तों समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है कि भुजंगासन, भुजंगासन किस बीमारी के लिए लाभदायक है? Bhujangasana is beneficial for which disease? दोस्तों भुजंगासन जो है दमा यानी कि अस्थमा रोगों के लिए बेस्ट होता है। याद रखिएगा, इससे कौन सा आसन किस रोग के लिए होता है, इससे एक क्वेश्चन जरूर होता है। भुजंगासन जो है cervical spondylitis and slip disc आदि के समस्त मेरुदंड के रोगी के लिए महत्वपूर्ण आसन होता है। यह पेट के बल लेट करके किया जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है, बड़ी मांसपेशी है, लार्जेस्ट मसल्स। लॉन्गेस्ट यहाँ पे नहीं पूछा है, लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ी मांसपेशी है हमारे शरीर की, ग्लूटस मैक्सिमस कुल्हे की, ठीक है, ग्लूटस मैक्सिमस कुल्हे की सबसे बड़ी मांसपेशी है। जैसा कि आप जानते हैं, जो क्वेश्चन इस बार BPSC T R E three में पूछा हुआ था कि कुल्हे की मांसपेशियों में सबसे छोटी कौन सी है, तो दोस्तों कुल्हे की जो ग्लूटस मसल्स होती है तीन होती है। एक ग्लूटस मैक्सिमस जो शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी होती है, एक ग्लूटस मीडियस और तीसरा होता है ग्लूटस मिनिमस यानी कुल्हे की सबसे छोटी और गहरी मांस मांसपेशी होती है। तो तीनों को याद रखिएगा, क्योंकि डीपली आप अध्ययन करे रहेंगे तभी सही आंसर देंगे। और हमारे शरीर की सबसे लॉन्गेस्ट मसल सार्टोरियस होता है, सबसे छोटी मसल कौन की स्टेपीडियस। याद रखिएगा, सबसे मजबूत मसल्स, स्ट्रॉन्ग मसल्स, हमारे जो मैंडिबल हड्डी होती है, मैंडिबल हड्डी भी हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी होता है निचले जबड़े का, उस पर चढ़ा हुआ जो मसल्स होती है मसेटर मसल्स सबसे मजबूत मसल्स होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कैंप खेलों की आवश्यकता के अनुकूल होनी चाहिए। तो किसकी आवश्यकता के अनुकूल? जो कैंप में प्रतिभाग किए हैं, पार्टिसिपेट किए हैं, उनके अनुरूप होना चाहिए। तो कैंप प्रतिभागियों के अनुसार होना चाहिए, ठीक है, कैंप पार्टिसिपेंट्स के अनुसार।
क्वेश्चन नंबर फोर है, मांसपेशियां मानव शरीर को प्रदान करती हैं। Muscles provide the human body with. जैसे कि दोस्तों हमारा, जैसे कि क्वेश्चन कई बार आता है कि जो हमारे कंकाल हैं, स्केलेटल हैं, हड्डियां जो है वो शरीर को क्या प्रदान करती हैं। जैसे कि अब एक ढांचा है शरीर को तो वो आकृति प्रदान करता ही है, तो यहाँ पे मांसपेशियों को पूछ रहा है तो मांसपेशियां भी यहाँ पे एक शेप यानी कि आकृति प्रदान करेंगी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौन सी प्रशिक्षण ढंग में एरोबिक तथा अनएरोबिक ऊर्जा प्रयोग होती है? Which training method use both aerobic and anaerobic energy. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं इंटरवल ट्रेनिंग मेथड ऐसा है जिसमें एरोबिक और एनारोबिक दोनों एनर्जी की ऊर्जा का प्रयोग होता है। जैसा कि आप जानते हैं इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज 1920 में रेंडले व गर्चलर विकीला ने किया था। यह सहनशीलता तथा गति सहनशीलता को विकसित करती है। इस विधि को हम रेस्ट एंड केफोर्ड, आराम और प्रयास का विधि, टेरेस प्रशिक्षण आदि नामों से जानते हैं। यह जो है विधि सबसे अच्छा सहनशीलता को विकसित करने की विधि है और अंतराल प्रशिक्षण में अभ्यास को तीव्रता से किया जाता है, यानी कि अनएरोबिक क्रिया भी संपन्न होती है और एनारोबिक भी। और दो अभ्यासों के बीच जो रिकवरी होती है, क्षतिपूर्ति होती है, उसको अधूरी रखी जाती है, यानी इनकम्प्लीट रिकवरी टू बी, ठीक है, incomplete recovery between two repetition, दो अभ्यासों के बीच इनकम्प्लीट रिकवरी रखा जाता है। जैसे कि अभ्यास के दौरान हार्ट रेट 180 प्रति मिनट पहुंच जाता है, कुछ समय क्रियाकलाप करने के बाद हृदय गति 180 प्रति मिनट पहुंच जाती है और अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर जब हृदय गति 120 140 प्रति मिनट पहुंचते ही अभ्यास को पुनः शुरू कर दिया जाता है, यानी 180 पहुंचते ही रोक दिया जाता है। और जैसे ही क्षतिपूर्ति काल में 120 140 तक हमारा हार्ट रेट पहुंचता है, पुनः अभ्यास शुरू कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रोफेसर कर्ण सिंह को निम्न में से कौन सा अवार्ड दिया गया था? Which of the following awards was given to professor Karan Singh. तो दोस्तों प्रोफेसर कर्ण सिंह को वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वे द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त करने वाले राजस्थान के पहले प्रशिक्षक थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कंडीशनिंग और रिफ्लेक्स थ्योरी किसने दी थी? दोस्तों आप सबको पता है कंडीशनिंग और रिफ्लेक्स थ्योरी दिया था पावलोव ने। कंडीशनिंग और रिफ्लेक्स थ्योरी दिया था पावलोव ने। इसको हम शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत या प्रतिबद्ध अनुक्रिया का सिद्धांत या अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ कंडीशनिंग रिस्पॉन्स आदि नामों से जानते हैं। रूस जो है, पावलोव जो है रूस के थे और ये मनोवैज्ञानिक और फिजियोलॉजिस्ट थे। इन्हें रूस का पहला नोबेल पुरस्कार भी मिला है। इन्होंने अपना प्रयोग कुत्ते पर किया। इन्होंने अनुबंध द्वारा सीखना बताया, यानी इनका कहना था कि प्राणी जो है व्यर्थ की कोई अनुक्रिया नहीं करता बल्कि स्वाभाविक अनुक्रिया करता है। इसके बारे में दोस्तों प्रत्येक प्राणी के कुछ जन्मजात प्राकृतिक क्रियाएं या अनुक्रियाएं होती हैं जिन्हें स्वाभाविक अनुक्रिया कहते हैं। यानी जब कोई उद्दीपक प्राणी के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है तब प्राणी उस उद्दीपक से संबंधित अनुक्रिया ही करता है, उसे स्वाभाविक अनुक्रिया कहते हैं। जैसे भोजन और लार। जैसा कि दोस्तों इसके बारे में अच्छे से जानने के लिए मैंने आपको स्पोर्ट्स साइकोलॉजी यानी खेल मनोविज्ञान की Playlist में जाइए, अच्छे से सभी के सिद्धांत को मैंने बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट है, गोला फेंकने की सेक्टर का कोण होता है, the angle of the sector of shot put is. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं shot put, hammer throw, discus throw, इन तीनों के फेंकने का जो सेक्टर का कोण होता है चौंतीस दशमलव बानवे अंश होता है। तो यहाँ पे चौंतीस बानवे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जबकि जेवलिन थ्रो का उनतीस अंश होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ओलंपिक के झंडे पर पांच अलग अलग रंग के आपस में मिले हुए छल्ले दर्शाते हैं। The five interlinked rings of different colours on the Olympic flag represents. दोस्तों जैसा कि ये पांच जो कलर हैं, जो ओलंपिक ध्वज है, उसको 1913 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने बनाया था। 1914 में इसको मान्यता मिली थी और सर्वप्रथम फहराया गया ओलंपिक ध्वज को 1920 एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। और यह सफ़ेद सिल्क का बना होता है। इस पर पांच छल्ले आपस में इस प्रकार जुड़े रहते हैं कि अंग्रेजी के अक्षर डब्लू का आकार बनाते हैं और ये दुनिया मैत्री भाव को दर्शाते हैं। एंड ये पांच छल्ले नीला, पीला, काला, हरा, लाल पांच रंग के होते हैं। नीला जो है यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक और लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक हुआ। यानी पांचों छल्ले पांच महाद्वीप का प्रतीक है, यानी दुनिया की एकता को ये प्रदर्शित करते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, यूनिटी ऑफ द वर्ल्ड. ठीक है। एंड इन छल्लों को, पांचों छल्लों को ओलंपिक के प्रतीक चिन्ह के रूप में स्थायी रूप से मान्यता मिली 1924 पेरिस ओलंपिक में। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ, पूछता है कि पांचों छल्लों को ओलंपिक के प्रतीक चिन्ह के रूप में स्थायी रूप से मान्यता कब मिली, तो 1924 पेरिस ओलंपिक में।
क्वेश्चन नंबर दस है, लेट शब्द का प्रयोग होता है। तो दोस्तों लेट शब्द का प्रयोग टेबल टेनिस में होता है। एक होता है आपका डबल फॉल्ट, ये लॉन टेनिस में होता है। एक होता है डबल हिट जो वॉलीबॉल में होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि लेट शब्द का प्रयोग टेबल टेनिस में किया जाता है जब खिलाड़ी सर्विस करता है और बॉल उसी के पाले में गिरने के बाद नेट से टकरा कर प्रतिपक्षी के पाले में गिरती है तो उसे लेट कहा जाता है। इस पर खिलाड़ी को कोई अंक प्राप्त नहीं होता। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, दूसरी श्रेणी के लीवर में क्या होता है? तो दोस्तों मैं आपको ट्रिक बताई ही हूँ, एफ ए आर तीन सौ बारह। ठीक है, तो एक के ऊपर क्या है, ए है, मतलब एक्सिस, यानी कि प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में बीच में क्या होगा, एक्सिस होगा। ठीक है, जो एक्सिस होगा फोर्स और रेसिस्टेंस के बीच होगा। एंड सेकेंड दो, दो के ऊपर आपका है र आर, आर मतलब रेसिस्टेंस, यानी द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होगा। ठीक है, और तृतीय श्रेणी के उत्तोलक में फोर्स यानी कि बल बीच में होगा एक्सिस और रेसिस्टेंस के लिए। यहाँ पे द्वितीय श्रेणी की पूछा है तो द्वितीय श्रेणी में यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो है रेसिस्टेंस यानी कि भार बीच में होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा, प्रतिरोध आधार तथा बल के बीच में होगा, प्रतिरोध जो है आधार तथा बल के बीच में होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, काइफोसिस विरूपता को ऐसे भी कहते हैं। तो दोस्तों काइफोसिस कुबड़ा होता है। ठीक है, काइफोसिस जिसे हम round back, hunch back, round back, hatch back, thoracic kyphosis आदि नामों से जानते हैं। तो यहाँ पे इसको राउंड बैक, गोल कमर आपका, घुमावदार पीठ भी इसका, इसको हम कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, मोच के उपचार के लिए सबसे अच्छा तुरंत उपचार क्या है? The best immediate treatment for sprain is. तो दोस्तों जैसे कि जो एथलेटिक्स प्रकार की चोटें होती हैं उसके लिए हम आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इसमें पहले रेस्ट फिर आइस। सबसे पहले हम किसका प्रयोग करते हैं? आइस यानी कि बर्फ से उपचार करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, पुरुषों की कबड्डी खेल की खेलने की जो सीमा होती है कितनी होती है? What is time limit for men to play kabaddi? तो दोस्तों पुरुषों की जो कबड्डी खेलने का समय सीमा होती है बीस बीस मिनट के दो हाफ होते हैं, जबकि महिलाओं के लिए पंद्रह पंद्रह मिनट के दो हाफ होते हैं।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि समाजशास्त्र के दृष्टिकोण से निम्न में से प्रथम समूह कौन सा है? Which of the following is a first group from the point of view of sociology? तो दोस्तों सोशियोलॉजी या समाजशास्त्र की दृष्टि से प्रथम समूह होता है हमारा परिवार, क्योंकि समाजीकरण जो है प्रक्रिया जो होती है वह परिवार से ही शुरू होती है। क्योंकि समाजशास्त्र के दृष्टिकोण से प्रथम समूह होता है परिवार, क्योंकि वहीं पर बच्चा सबसे पहले स्वयं से वह अन्य लोगों से जुड़ता है जो उसमें सामाजिकता का विकास करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि संतुलन निर्भर करता है। तो दोस्तों संतुलन जो है सबसे पहले संतुलन के लिए चाहिए आपको कि उसका जो सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट जितना नीचे रहेगा उतना ही संतुलन अच्छा होगा, और आपका जो वस्तु का चौड़ा आधार जितना आधार जो है जितना चौड़ा होगा उतना ही वह संतुलन में रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा वस्तु के चौड़े आधार पर, Width base of the object. तो किसी जब संतुलन किसे कहते हैं? इक्विलिब्रियम। जब किसी वस्तु पर कोई बल इस तरह से कार्य करे कि वस्तु न तो रेखीय गति करे और न ही घूर्णन गति करे, तो उसे हम कहते हैं संतुलन। यह निम्न कारकों पर निर्भर करता है, जैसे केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण बल बिंदु यानी सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट, यानी संतुलन में तब तक रहेगा कोई चीज जब तक उसका सीजी पॉइंट यानी सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट आधार या बेस के ऊपर रहे। सीजी पॉइंट जितना नीचे होगा संतुलन ही उतना संतुलन उतना ही अच्छा होगा। जैसे महिलाओं का जो सीजी पॉइंट होता है पुरुषों से नीचे होता है और इसलिए वो संतुलन वाली क्रियाएं ज़्यादा अच्छा कर सकती हैं। दूसरा होता है संतुलन के लिए आधार का आकार, यानी आधार जितना बड़ा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। आधार चौड़ा होने से उसका जो सीजी पॉइंट होता है शिफ्ट हो जाता है, जिससे गुरुत्वाकर्षण रेखा आधार पर ही होता है, बाहर नहीं जाता। तीसरा फैक्टर होता है बैलेंस के लिए फिजियोलॉजिकल इफेक्ट। जैसे कि कान में हमारे क्या पाया जाता है, एक इंडोलिम्फ नाम का फ्लूइड द्रव पाया जाता है जो संतुलन बनाने में सहायता करता है। अगर ये इंडोलिम्फ द्रव जो है अपनी जगह से हिल जाता है तो चक्कर आने लगता है। चौथा फैक्टर होता है दोस्तों विजुअल तथा काइनेस्थेटिक सेंस, जो पेशियों और तंतुओं में मौजूद होता है। जो विजुअल और काइनेस्थेटिक सेंस होता है वो पेशियों में ही मौजूद होता है, पेशियों और तंतुओं में, या अपने आप होता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पैर कांच पर पड़ने पर, ठीक है, जैसे कि हमारा पैर जो है कांच पर पड़ने वाला होता है तो उससे हम चटकी से पहले ही अपने पैर को हटा देते हैं। ये काइनेस्थेटिक सेंस होता है बॉडी में, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मेरुदंड के एक तरफ के मोड़ को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों मेरुदंड के एक तरफ के मोड़ को हम कहते हैं स्कोलियोसिस। ठीक है, क्या कहते हैं? स्कोलियोसिस। मेरुदंड के एक तरफ के मोड़ को स्कोलियोसिस, इसको हम मेरुदंड के पार्श्वकुब्जता या लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन बोलते हैं। ये स्पाइन का एक तरफ झुक जाना, जैसे कि शोल्डर एक तरफ और हिप दूसरी तरफ झुक जाते हैं। इसमें दो प्रकार की आकृति बनाती है, सिंगल सी प्रकार का जो आकृति होता है सिंगल स्कोलियोसिस, एंड जो डबल एस प्रकार की आकृति बनाता है उसको डबल स्कोलियोसिस, यानी दोनों दोनों तरफ वक्र बन जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्न में से कौन शारीरिक दक्षता एवं स्वास्थ्य के विकास में सहयोग नहीं करता? Which of the following does not help in the development of physical fitness and health. तो दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है कि ये वेरी इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मुझे डालना ही नहीं चाहिए था। प्रतिदिन व्यायाम करना ये हमारे शारीरिक स्वास्थ्य और फिजिकल फिटनेस को अच्छा करता है, सहयोग करता है। खेल खेलना भी व्यायाम करना है, बट शारीरिक शिक्षा के विषय में लिखना पढ़ना ये शारीरिक फिटनेस को हेल्प नहीं करता। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किस ओलंपिक में भारत ने बास्केटबॉल स्पर्धा में भाग लिया है? हमें नहीं रहेगा, ने रहेगा। ठीक है, in which Olympic did India participate in basketball event. तो दोस्तों 1980 मास्को ओलंपिक में भारत ने बास्केटबॉल स्पर्धा में भाग लिया, जबकि बास्केटबॉल को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? 1936 बर्लिन ओलंपिक में। बास्केटबॉल को एशियन गेम में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। और भारत ने बास्केटबॉल में ओलंपिक में कब भाग लिया? तो उन्नीस सौ अस्सी मास्को ओलंपिक में। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्न में से कौन सा घटक शारीरिक दक्षता एवं स्वास्थ्य वेलनेस को प्रभावित नहीं करता? Which of the following factors does not affect physical fitness and wellness. दोस्तों फिजिकल फिटनेस एंड वेलनेस को हमारा coordination abilities, speed, good posture, ये सभी प्रभावित करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन में मुझे कंफ्यूजन लग रहा है। यहाँ पे दिया है कि प्रभावित नहीं करता तो विस्फोटक शक्ति, एक्सप्लोसिव पावर प्रभावित नहीं करता। मेरे ख्याल से ऐसा लग रहा है कि चारों प्रभावित करते हैं, बट यहाँ पे आंसर दिया है विस्फोटक शक्ति प्रभावित नहीं करता। तो क्या ये एकदम एग्जैक्ट आंसर है? जैसे कि कई बुक में भी मैं ढूंढी नहीं मिला और विस्फोटक शक्ति को ही सही माना हुआ है। तो आप इसका आंसर या कमेंट अगर कुछ गलत लग रहा होगा तो ज़रूर कीजिएगा, सब लोग मिलकर यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 21 है, ग्रीस का मुख्य उद्देश्य था। ग्रीस यानी यूनान जो देश था और उसका मुख्य उद्देश्य क्या था शारीरिक शिक्षा के प्रति, तो उसको अच्छे योद्धा तैयार करना उसका मुख्य उद्देश्य था। जैसे कि आप जानते हैं स्पार्टा में अगर अपंग और कमजोर बच्चे पैदा होते थे तो टाइगर्स पर्वत से नीचे फेंकवा दिया जाता था। तो उसका मतलब सिर्फ यही था कि अच्छा योद्धा बस तैयार हो। क्वेश्चन नंबर 22 है, सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग क्या है? श्यामपट्ट अध्ययन की, भाषण विधि की, अध्यापक केंद्रित अध्यापन की, दोनों तरफ सक्रियता। दोस्तों दोनों तरफ सक्रियता, बोथ साइड एक्टिविटी ही सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग हो सकता है, क्योंकि दोनों तरफ सक्रियता अर्थात अध्यापक और छात्र दोनों की पूर्ण भागीदारी से है। कक्षा में छात्र जितना अधिक सक्रिय होगा, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया उतनी ही सार्थक सिद्ध होगी। क्वेश्चन नंबर 23 है, जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाईएमसीए की स्थापना किया था? वाईएमसीए जो है भारत में स्थापित प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है, जिसको अ, सबसे पहले आयोजित किया गया था इंग्लैंड में 6 जून 1844 ईस्वी को जॉर्ज विलियम के द्वारा, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड है। उसके बाद उन्नीस सौ तिरा-, अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज अमेरिका में स्थापित किया गया। उसके बाद अमेरिका से ही आए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक ने 1920 में चेन्नई मद्रास में YMCA college of physical education की स्थापना किया, जिसके प्रथम अध्यक्ष भी बने H C Buck. Question number 24 है, जीवित प्राणियों की संरचना की कार्यविधि को जाना जाता है। The structure and functioning of living organism is known as. जैसा कि आप दोस्तों यहाँ पे क्या पूछा है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए। यहाँ पे जीवित प्राणियों की संरचना नहीं पूछा है, संरचना की कार्यविधि पूछा है। यहाँ पे फंक्शंस आ जाए वहाँ क्रिया विज्ञान यानी फिजियोलॉजी होगा, जहाँ केवल स्ट्रक्चर आए वहाँ पे एनाटॉमी यानी रचना विज्ञान होगा। यहाँ पे संरचना की कार्यविधि यानी कि स्ट्रक्चर एंड फंक्शनिंग की बात किया है, यहाँ पे शरीर क्रिया विज्ञान होगा यानी फिजियोलॉजी। क्वेश्चन नंबर 25 है, खेल की यह परिभाषा किसने दी है कि खेल एक स्वैच्छिक तथा स्वयं के द्वारा की जाने वाली गतिविधि या क्रिया है? तो इस परिभाषा को दिया है स्टर्न ने। क्वेश्चन नंबर 26 है, मनोरंजन क्रियाओं का मुख्य उद्देश्य है, the main purpose of recreational activities. तो दोस्तों जैसा कि मन, हिंदी में आप कहेंगे मनोरंजन यानी मन को आनंदित करने वाला, और इंग्लिश में इसको कहेंगे रिक्रिएशन, मतलब री मतलब पुनः, क्रिएशन मतलब निर्माण करना, यानी पुनः निर्माण करना, यानी कि खेलों खोई हुई शक्ति को पुनः प्राप्त करना ही मनोरंजन का मुख्य उद्देश्य होता है।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन कहाँ होता है? Where are red blood cells product. तो दोस्तों प्रोसेस्ड, प्रोडक्ट नहीं है दोस्तों, प्रोसेस्ड है, ठीक है। तो कहाँ पे प्रोसेस्ड होता है, उत्पादन कहाँ पे होता है, तो आप सबको पता है जो हमारी लंबी हड्डियाँ होती हैं उसमें जो, जो खोखले होते हैं, खोखले भाग, उसको हैवर्सियन नाल कहते हैं, उसी में बोन मैरो का निर्माण होता है स्टेम कोशिका के द्वारा। तो वहीं पे आपका रक्त का निर्माण होता है लाल रक्त कोशिकाओं का, तो बोन मैरो आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जो भ्रूणावस्था होता है उस समय जो रेड ब्लड सेल्स का उत्पादन होता है वह लीवर या स्प्लीन में होता है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, शवासन के लाभ हैं। What are the benefits of shavasana. तो दोस्तों शवासन के अनगिनत लाभ हैं, जैसे कि एक हर एक आसन करने के बाद किया जाता है शवासन। तो यहाँ पे शवासन जो है माइंड को शांत करता है, शिथिलता लाता है, यहाँ पे यह शिथिलता प्रदान करता है, राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्न में से प्राणायाम नहीं है। Where is the following is not a pranayama. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं प्रार्थन आयाम यानी सांसों पर नियंत्रण करना ही प्राणायाम है। तो यहाँ पे कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जाई तीनों प्राणायाम है, बट कुंजल नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीस है, लंबी कूद में किस प्रकार की ताकत का प्रयोग होता है? Which type of strength is use in long jump. तो दोस्तों लॉन्ग जंप मैंने आपको बताया है कि जितने शब्दों के अंत में जंप शब्द आए तो उसमें आपका शक्ति और गति दोनों प्रयोग होगा। जहाँ पे शक्ति और गति दोनों प्रयोग होगा उसको हम कहते हैं विस्फोटक ताकत यानी एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा विस्फोटक शक्ति यानी एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पाठ योजना की भाषा होनी चाहिए। The language of the lesson plan should be. तो दोस्तों पाठ योजना हमेशा विषय से संबंधित बनाना चाहिए। क्या आप पढ़ाने वाले हैं उससे रिलेटेड लेसन प्लान होता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, बहुत विधि पूर्वक और संबंधित, मतलब किससे संबंधित, विषय से संबंधित, ठीक है। तो यानी कि वेरी सिस्टमेटिक एंड रिलेवेंट होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, ओलंपिक खेलों को एकमात्र उद्देश्य के साथ पुनर्जीवित किया गया। Olympic games were revived with the also purpose. जैसे कि दोस्तों ओलंपिक खेल को पुनर्जीवित बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने अठारह सौ छियानवे में किया और इसको पूरे देशों को, दुनिया की एकता को लाने के लिए, पूरे विश्व को एक मंच पर लाने के लिए, सभी में भाईचारा बढ़ाने के लिए इसको लाया गया। यानी कि देशों के बीच सौहार्द, समाज एवं भाईचारे को बढ़ावा एवं निर्माण करने के लिए, ठीक है, to promote and build harmony society and brotherhood amongst nations. Question number तैंतीस है, ग्रीष्म ओलंपिक 2000 के खेल का स्थान कहाँ था? तो दोस्तों 2000 ओलंपिक सिडनी ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। 2000 ओलंपिक कहाँ पे हुआ था? 2000 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। और यह ग्रीष्म, यह जो है ओलंपिक सात सत्ताईसवां संस्करण था जो 15 दिसंबर से 1 अक्टूबर 2000 के बीच आयोजित किया गया था। ये जो है 2000 जो सिडनी ओलंपिक है, प्रथम बार इसमें डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया गया, याद रखिएगा। और 2000 के सिडनी ओलंपिक में रैचेल हॉके ऑस्ट्रेलिया की महिला हॉकी दल की कप्तान ने डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पहले एक प्रसिद्ध खिलाड़ी था। दोस्तों पहले जो है किसके प्रसिद्ध खिलाड़ी थे? तो फुटबॉल खिलाड़ी थे, ठीक है, ये ब्राजील के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी थे। दोस्तों ये था आज के सेशन का चौंतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ रहे हैं। जिस भी क्वेश्चंस में डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।